गरिजा महाराश्रमा था माननीय श्री राहुल जी गांधी केसी वेनु को पाल जी एच के पाटिल जी नाना पटोले जी बाला साहब धोराट जी भुपेश भगेल जी अशोक चोहान जी पृत्वीराज चोहान जी दिग्विजे सिंग जी जेराम रमेश जी मुकुल वासनिक जी अविनाश पांडे जी रजनी पाटिल जी स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिश नेता हमारे प्यारे कारेकरता बाईयों और भेनों आप सब का यहां बहुत बहुत स्वागत आप दूर दूर से आए मेरी बात सुनने आए इसके लिए आप सब को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद संत गजानन महराज जी की जै तक्रीबन सब्तर दिन पहले यह यात्रा कन्या कुमारी से शुरू हुई समुद्दर के किराने किनारे यात्रा की शुरुआत हुई हर रोज पच्चिस किलोमेटर यह यात्रा चलती है टमिलनाडू केरिला करनाटक तलंगाना आंध्रा और महराश्ट्रा विपक्ष के लोगों ने सवाल पूछा था यात्रा की क्या जरूरत क्या फाइदा है इस यात्रा की देश में देश के कोने कोने में आज बीजेपी ने नफरत और हिंसा फैला दी डर फैला दिया है जहां भी आप देखें आपको डर नफरत और हिंसा दिखेंगी इस डर के खिलाफ नफरत और हिंसा के खिलाफ हमने ये यात्रा शुरू की और यात्रा का लक्ष आपको कुछ बताने का नहीं आपको कुछ समझाने का नहीं है अपनी मन की बात रखने का नहीं है यात्रा का लक्ष आपकी अवाज को सुनने का है आपके दर्द को समझने का है मैं सोचता हूँ कि डर से नफरत से हिंसा से बटवारा होता है प्यार से जनता की आवाज को सुनने से जनता से गले लगने से लोग जुड़ते हैं नफरत से इस देश को कभी फाइदा नहीं होगा मैंने डर की बात बोली डर कहा डर किस बात का विपक्ष के लोग पूचेंगे डर किस का कौन डरा हुआ है अगर वो इन सडकों पे चलते पाँच मिनट में उनको बात समझा आ जाती बाईयों और बेनों इस प्रदेश में पिछले छे महीनों में कितने किसानों ने आतम हत्या की है क्यूं की है किस कारण की किसी भी किसान से बात करो आपको कहेगा हमें सही रेट नहीं मिलता तंग आ गया हूं मैं इन शब्दों को सुनकर पहली बात बोलते हैं मैं पूछता हूं कैसे हो कहते हैं सही रेट नहीं मिलता कि दूसरा सवाल पुछता हूं क्या हो रहा है कहते हैं हमने बीमा का पैसा भरा आंदी आई एक रुप्या नहीं मिला और फिर सवाल पूछते हैं राहुल जी एक बात पताईए हमें समझ नहीं आती बात किसान आतम हत्या करता है क्यों करता है पचास हजार रुपए का कर्ज होता है लाख रुपए का कर्ज होता है और लाइन लग जाती है हजारों किसान आतम हत्या करते हैं पचास हजार रुपए का कर्ज होता है एक लाख रुपए का कर्ज होता है कितने किसानों ने मुझसे पूचा राहूल जी हमें एक बात समझा दीजिए हमने क्या गलती की एक लाग रुपे का हमारा कर्ज माफ नहीं होता मगर हिंदुस्तान के अरब पतियों का लाखों करोर रुपे कर्ज माफ हो जाता है क्यूं क्यूं वो पूछते हैं ये डर नहीं है तो क्या है और ये ऐसे ही नहीं पहला है पहले भी विदर्ब में किसानों को मुश्किल हुई थी उस समय दिल्ली में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी हमने विदर्ब के किसानों की आवाज सुनी और एकदम विदर्ब को पैकेज दिया डर कैसे मिठता है डर सुनने से मिठता है डर गले मिलने से मिठता है मैं आपको बता रहा हूँ मैं आपको बता रहा हूँ आज बता रहा हूँ स्टेज से अगर महराश्टन के चीफ मिनिस्टर अगर हिंदुस्तान के परधान मंत्री दिल खोल कर प्यार से महराश्टन के किसान की आवाज सुन ले यहाँ पर कोई आतम हत्या नहीं करेगा क्योंकि अगर उन्होंने दिल खोल कर आवाज सुनी तो जो किसान सहरा है जो उसके दिल में दर्द है उसे वो समझ जाएंगे और अगर उसे समझ जाएंगे तो कुछ ना कुछ मदद वो किसान की कर देंगे इन सड़कों पर सिर्फ किसान नहीं मिलते हैं युवावी मिलते हैं हजारों युवाव से मैंने बात की कोई इनजिनियर बनना चाहता है कि लॉयर बनना चाहता है को आर्मी में जाना करना चाहता है कोई पब्लिक सेक्टर में काम करना चाहते हैं हर युवा के माता ने पिता ने खून पसीने के पैसे डाले हैं युनिवर्सिटी बेचते हैं बच्चों को कॉलेज बेचते हैं फ्री में नहीं आता महराश्ट्रा में यह मुफ्ट में नहीं मिलती शिक्षा लाकों रुपए देते हैं और फिर इन सडकों पर क्या सुनने को मिलता है क्या पड़े एंजिनियरिंग कौन सी मेकैनिकल क्या कर रहे हो कौन सी कंपनी में काम कर रहे हो मू नीचे करते हैं कहते हैं मजदूरी कर रहा हूँ उबर की गाड़ी चला रहा हूँ क्या हम ऐसा हिंदुश्चान चाहते हैं कि माता पिता लाकों रुपे डालें बच्चों के शिक्षा में डालें सारा का सारा पैसा उनके जेब में से निकल कर बड़े उद्योग पत्यों के हाथ में चला जाएं और उनका सपना कभी पूरा ना हो ऐसा हिंदुस्तान हमें नहीं चाहिए यह किसी और का हिंदुस्तान है यह हमें नहीं चाहिए दो तीन उद्योग पती देश का पूरा का पूरा धन उठाके ले जाएं और हमारे युगा अपना सपना कभी ना पूरा कर पाया ऐसा नहीं चाहिए हमें अंदुस्तान और सिर्फ हम होने नहीं देंगे छोड़ो ऐसा हिंदुस्तान हम होने नहीं देंगे तो किसानों की दिल में डर युवाओ के बीच में की दिल में डर उनके माता पिता के दिल में डर और फिर उस डर को बीजेपी नफरत में बदलती है बाटने का काम करती है भाई को भाई से लडाती है आप सब के परिवार हैं आप सब के भाई हैं माता पिता हैं परिवार में नफरत होती है तो परिवार का फाइदा होता है या नुकसान कोई है यहाँ पे जिसके परिवार में नफरत से फाइदा हुआ है कोई भाई है यहाँ पे जिसको अपने भाई से लगने से फाइदा हुआ कोई है यहाँ पे बेटा जिसको अपने पिता से लड़ाई करने से फाइदा हुआ कोई है नहीं हो सकता तो अगर परिवार को फाइदा नहीं होता तो देश को कैसे फाइदा हो जाएगा देश भी तो एक परिवार है लाको परिवानों से देश बनता है तो हिंसा से नफरत से देश को फाइदा नहीं हो सकता और आज ये आपकी धर्ती है महापुर्शों की धर्ती है शात्रपती शिवा जी महाराज जी जोति भापुले जी शाहु महाराज जी डॉक्टर बाबा साहिब अमबेटकर जी सावित्री भाई भूले जी भोलकर जी संद गाजगे महाराज जी दन्यश्वर महाराज जी शिर्दी साहिब अबाजी लिस्ट है इन में से किसी ने ये कहा था कि नफरत और हिंसा फैलाओ किसी ने कहा किसी ने नहीं कहा सबने प्यार की बात की सबने लोगों को जोडने की बात की और वो ही ये यात्रा कर रही है हम जोडने का काम कर रहे हैं वो तोडने का का करती आये कि आर्मी में हुआ करते थे मैंने उनको देखा पहले बात समझ नहीं आई मैंने का यह क्या है और फिर जब वो पास आये मैंने देखा उनकी टांगे नहीं थी एक हाथ नहीं थी मुझे उन्हें नहीं बताया कि जब उनको चोट लगी उनकी टांगे काट दी गए तो तीन महीने के लिए हस्पताल में उन्होंने अपनी बीबी को बताया नहीं कि उनके पैर कड़ गए महीनों वो हस्पताल में रहे दोनों पैर कड़ गए एक हाथ तुड़ गया इंटस्वाइंज बाहरा गई थी चाती खुल गई थी और मेरे साथ बैठे मुस्कुर आ रहे थे तो मैंने उन्हें से पूछा मैंने पूछा बताईए आपको इतनी बड़ी चोट लगी आपके खिलाफ इतनी हिंसा हुई आपको नफरत नहीं आती कि आपके दिल में नफरत है क्या मुस्कुर आ के कहते हैं मुझे किसी से नफरत नहीं और अगला शब्द कहते हैं मैंने पूछा क्यूं कहते मेरे दिल में डर नहीं है मैं नहीं डरता जिस दिन सुनो जिस दिन मेरे पैर कट गए उस दिन मैंने सोचा नई जिन्दगी है इसको मैं जियूंगा हिम्बत से जियूंगा बाई और बेनो जिसने भी अपनी जिन्दगी में हिंसा सही है जिसने भी इंसा सही है जिसको भी सच्ची चोट लगी है उसके दिल में डर नहीं होता है और उसके दिल में नफरत नहीं होती है यह सब लोग जो नफरत की बात करते है इनको कभी चोट नहीं लगी है इनके किलाब किसी ने हिंसा नहीं किया है इसलिए यह बात करते है जो दिन भर देश को अपना खून पसीना देता है चाहिए वो किसान हो चाहिए वो मजदूर हो युवा हो उसके दिल में नफरत नहीं हो सकती है सवाल ही नहीं उठता आज हम यह आए शिवा जी महराज जी जिन्होंने पूरी दुनिया को रास्ता दिखा है उनकी जमीन है मा के बिना जो मा होती है वो बेटे को रास्ता दिखाती है शिवा जी महराज जी को शिवा जी महराज किस में बनाया वो कैसे बने शिवा जी महराज और वो शिवा जी महराज थे क्या हाँ वो एक व्यक्ति थे जरूर मगर वो सिर्फ एक व्यक्ति नहीं थे उनमे और हम सब में क्या फरक था फरक ये था कि वो महराश्टा की आवाज थे पूरी की पूरी जो आपके दिल में जो भावना थी वो शिवा जी महराज के अंदर थी और उनको रास्ता दिखाने का काम किस ने किया उनकी माता जी ने किया राश्टा माता जी जाओ जी ने किया तो आज हम उनकी भी याद करते हैं जो शिवाजी महाराज जी ने कहा और आपके सब महारपुर्शों ने कहा वही काम ये यात्रा करने की कोशिश कर रही है और आप इस बात को बहुत अच्छी तरह समझते हो क्योंकि आपने इस यात्रा को अपने पूरी के पूरी शक्ति दे दी पुरा प्यार आपने दिया असान काम नहीं है 3500 किलोमेटर चलना असान काम नहीं है मगर आपने असान बना दिया अब देखे नेताओं के चेहरे देखे ठकान नहीं है किसी में मेरा चेहरा देखे कोई ठकान नहीं है यह आपका काम है आपने हमें प्यार दिया आपने हमारी मदद की और आपने हमें बहुत कुछ सिखाया महराश्टा के किसानों ने युवाओं ने माताओं ने आपने हमें बहुत कुछ सिखाया है और इसके लिए मैं आप सब का दिल से धन्यवाद करता हूँ मैं ये अपनी पूरी जिन्दगी नहीं भूलूँगा कि महराश्टा की जनता ने मुझे इतना प्यार दिया, इतनी शक्ति दी और इतना गियान दिया आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद जैहिन चत्रबकी शिवाजी महराज को चनल देलिवादी माराश्टा इंची वेदना शेकरिया आत्मात्या करता है असा सवाल उपसित के लाए हम तिल की सुनकर नकले है इस देशिन दी आवाज है हुआ है इंची वेदना नकले है वो जात हमारे कौन देशित करता है वो जात हमारे कौन देशित करता है हमें आपको मिले जाए जुड़ जाए अपना बतन हुद्ध पिर्ण जेश्मुख्षी जानुरोत करूँगा एक तुम्हार तुम्हार को आपको थेश्मुख्षी जानुरोत करूँ गाहिए का ने राहूल जीका बहुत बढ़िया चित्र बनाया है लातुर के कलकर वो दे मन की नहीं अमन की बात चलो चले साथ-साथ नफरत की अंधियारी रात चलो मिटाए साथ-साथ छोडो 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 राश्टरिष के लिए नफरत छोडो मिस अगेन ना प्ला विनंति करतो की राहूल जी जाय परेंतक रुपया कोनी पन इतुन जायचा नहीं राहूल जी जाता है क्रुपया आपला सगेन ना विनंति है कि अपन दोन मिन्टा से टी आहे थिता तुबरा बोला जोडो जोडो छोडो जोडो जोडो बोला जोडो